हलो नमस्कार फ्रेंड्स मैं रवी पतेल प्रोपिटेबल टेडिक स्ट्राटाजी चैनल के अंदर एक और बार आप सब लोगों का फिर इसे हाल देख स्वागत करता हूँ तो दोस्तो आजम ये वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बैंक निफ्टी के विकली व्यू के बारे में जैसे कि आप सब लोग जानते हो कि हमारा विकली विजिस के उपर निफ्टी बैंक निफ्टी और करन्सी साथ में कॉमोडिटी के जो विकली व्यू आते हैं उसके अ और हम जो यह वह बैंक निफ्टी के अंदर फाइनल टार्गेट के करी को पहुंच चुके थे और वह लगबग हमारा आई लगा है 23,000 और 77 के आज पास मतलब वहां से वह लगबग सब्सक्राइब पॉइंट वबिचे है लेकिन पॉलॉमस्ट हमारा जो फॉइनल टार्गेट यह वह भी कंप्लिट हो गया था तो आपर हम बात करते हैं कि नेक्सट वीक के अंदर क्या उसके सपोर्ट रहें गे उसके बारे में तो नेक्सट वीक के अंदर दोस्तों हमें ज्यान रखना है कि कोई correction की possibility हो सकती है थोड़ा सा और 22,000 का जो लेवल है दोस्तों वो अगर break होता है तो हमें थोड़ा सा alert रहना पड़ेगा क्योंकि उसके नीचे जो है वो थोड़ा सा correction हमें देखने को मिल सकता है bank nifty के अंदर nifty के अंदर कौन से लेवल है उसका भी video मैंने post कर दिया है तो वो video भी आप जरूर देख लेना और साथ में 21,650 का जो लेवल है वो अगर हमें देखने को मिल सकता है ठीक है 21,650 अगर यह जो लेवल है हमारा वो रहेगा final support next week के लिए अगर हमारा यह जो final support है दोस्तों वो अगर break हो जाता है ठीक है 21,650 का जो लेवल है वो वो अगर break हो जाता है उसके नीचे अगर वो बैंक निफ्की sustain कर लेता है तो हमें जो है वो थोड़ी से ज़्यादा हो सकती है और फिर उसके नीचे जो है वो हमें एक बार 21,400 से लेके लगबग लगबग हम 21,000 का जो लेवल है वो देख सकत है तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा ज्यान देना है कि 21,600 का जो लेवल है वो बैंक निफ्की के अंदर break नहीं होने दिना है वो अगर break हो गाया तो हमें ज्यादा correction देखने को मिल सकता है ठीक है तो यह आपने बात कर लेते बैंक निफ्की के बारे में अब बात कर लेते है उसके target के बारे में तो नंबर वन जो target है बैंक निफ्की के लिए वो है दोस्तो नेक्स्ट विक के लिए 22,700 का लेवल तेकर 22,700 का जो लेवल है वो बैंक निफ्की के लिए बहुत important रहेगा अगर बैंक निफ्की जो है वो यह लेवल को sustain कर लेता है उसके उपर अगर यह closing कर लेता है तो हमें जो है वो एक बढ़िया रेली देखने को मिल सकती है और यह रेली जो है वो 23,100 के आज पर जो है वो जा सकती है और यह जो है वो हमारा final टार्गेट रहेगा next week के लिए और closing basis के उपर अगर हमारा final टार्गेट वो sustain कर लेता है डेंक निफ्की तो हमें बहुत ही बढ़िया रेली देखने को मिल सकती है दोस्तों और हम जो है वो 23,300 का जो लेवल है वहां से लेके बैंक निफ्की को आने वाले time के अंदर 23,500 के ज देख सकते है ठीक है तो यह हमने बात कर लिए उसके support और उसके target क्या रहेंगे next week के अंदर उसके बारे में तो आपको वीडियो अच्छा लगता हो दोस्तों तो आप जो है वो चैनल को सब्सक्राइब करें जिसके अंदर जो हम different type के currency और उसके commodity जो है उसके weekly view जो है वो discuss क ठीक है ठीक है थेंक्स for watching this video